स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपने YouTube channel Soni tutorial classes पर। मैं उदय शंकर सोनी और आज के vocabulary क्लास में हम लोग शुरू करेंगे एक्यूरेट से। ठीक है, बहुत छोटा सा वर्ड है और बहुत ज़्यादा कठिन भी नहीं है, बहुत आसान है। एक्यूरेट एक एडजेक्टिव है और एक्यूरेट का मतलब होता है सटीक। आप इंग्लिश में बोल सकते हैं इसको एग्जैक्ट, ठीक है, इसको इंग्लिश में और दूसरा चीज बोल सकते हैं प्रिसाइज। ठीक है, जैसे हम लोग बोल सकते हैं उदाहरण के तौर पे सटीक निशाना, एक्यूरेट एम, सटीक हथियार, एक्यूरेट वेपन, सटीक माप, एक्यूरेट मेजरमेंट, ठीक है, एटसेट्रा एटसेट्रा। एक्यूरेट के खानदान से ही एक वर्ड निकला एक्यूरेटली। कौन सा वर्ड निकला? एक्यूरेटली। किसी भी एडजेक्टिव में एल वाई जोड़ देते हैं तो क्या बन जाता है? एडवर्ब। तो ये क्या है? एडवर्ब। एडवर्ब कहाँ होगा? सेंटेंस के अंत में, यानी वर्ब के बाद। चलिए ये वर्ड तो हो गया। नेक्स्ट वर्ड आता है हमारा एक। आप इसको नोट कर ले, मैं एक के बारे में भी बता दूं। एक नाउन के रूप में दिया है दर्द। आप अक्सर सुने होंगे हेडेक, जिसको हम लोग बोल देते हैं हेडक, हेडक कहते हैं। हेडक नहीं है, हेड और उसमें एक जोड़ दीजिए, हेडेक। स्टमक एक, स्टमक एक, बैक एक, पीठ का दर्द, ठीक है, etcetera etcetera. Headache, stomach ache, back ache, ये सब एक। अच्छा, एक मतलब अब चूंकि नाउन के रूप में हमने वहां लिखा है, लेकिन अब मेरा मन कर रहा है कि हम वर्ब के रूप में भी पढ़ा दें आपको। तो दर्द होना या दुखना, दर्द होना या दुखना, ठीक है। जैसे कहेंगे कि एग्जाम्पल के तौर पे मेरे पैर में दर्द हो रहा है या पैरों में दर्द हो रहा है, ठीक है, तो हम लोग बोलेंगे माई लेग्स आर एकिंग, ई हट जाएगा, I N G लग जाएगा, ठीक है। कुछ लोग बोल देंगे पेनिंग, तो ये गलत हो जाएगा। पूछिए क्यों गलत हो जाएगा, मैं बताता हूं। पहले इसको तब तक आप लोग नोट कर लें। हालांकि पेन का मतलब भी होता है दर्द, तो एक में और पेन में क्या फर्क है इसको जरा आप लोग नोट करें, उसके बाद मैं बताता हूं। पहले नोट कर लें आप लोग। मेरे प्यारे बच्चों, अब हम लोग देखेंगे कि एक और पेन दोनों हिंदी के हिसाब से एक हैं, सेम है। इसका भी मतलब होता है दर्द और इसका भी मतलब होता है दर्द, तो फर्क क्या है? तो हमने बताया इसका नाउन के रूप में दर्द और वर्ब के रूप में इसको हम लोग दर्द होना, कि दर्द हो रहा है, इस अर्थ में भी यूज करते हैं। इसको यदि हम लोग नाउन के रूप में पेन यूज करते हैं, लेकिन वर्ब के रूप में दर्द होना नहीं यूज कर सकते हैं, ठीक है, ये गलत है। हाँ, यदि इसको वर्ब के रूप में यूज करता है, करते हैं तो दर्द देना, ठीक है, किसी को परेशान कर देना, दुखी कर देना, दर्द देना मतलब दुखी कर देना, ठीक है। अब जरा देखिएगा, एक तो हम लोग जान गए दर्द ये खास करके शारीरिक होता है, ठीक है, और पेन का क्या मामला है कि ये शारीरिक भी हो सकता है, शारीरिक भी हो सकता है और ये भावनात्मक भी हो सकता है पेन, ठीक है। पेन का जब हम लोग प्लुरल बनाते हैं पेन्स, तब ये तकलीफ का बोध कराता है। इसका सेंस होता है तकलीफ, हिंदी में तकलीफ हम लोग बोलते हैं, अंग्रेजी में बोलते हैं सफरिंग। और ये सफरिंग किसी भी तरीके का हो सकता है, फिजिकल हो सकता है, इमोशनल हो सकता है, इकोनॉमिक क्राइसिस हो सकता है सफरिंग। तो ये तो फर्क आप समझ गए नाउन के रूप में, ये सब जो हम बता रहे हैं ये नाउन के रूप में है। तो ये तो बहुत बड़ा बात हो गया कि ये लिमिटेड है अप टू फिजिकल प्रॉब्लम, है ना, ये फिजिकल है। और ये क्या है, फिजिकल भी हो सकता है, इमोशनल भी हो सकता है। और यदि इसको प्लुरल फॉर्म में कर दें तब इसका मतलब सफरिंग हो सकता है, और सफरिंग तो कुछ भी हो सकता है, फिजिकल सफरिंग हो सकता है, मेंटल इमोशनल हो सकता है, इकोनॉमिक क्राइसिस भी अपने आप में एक सफरिंग है, ठीक है। अभी जो लॉकडाउन के कारण बहुत सारे लोगों को भूख से परेशानी, मतलब खाना नहीं मिल रहा है, भूखों मरने की स्थिति आ गई है, वो भी लाइफ का एक पेन्स है उनके लाइफ का। बात समझ में आ रही है? अनएम्प्लॉयमेंट भी आपके लाइफ का एक पेन्स है। तो इस तरह से पेन्स एक सफरिंग हो सकता है, ठीक है। अब पेन नाउन के रूप में उस पर्सन के लिए भी यूज कर सकते हैं या उस चीज के लिए भी यूज कर सकते हैं जो बहुत एनोइंग है, जो आपको जिस, जिससे आपको बहुत चिढ़ होता है, जिससे आपको बहुत परेशानी होती है। जैसे आपका कोई दोस्त है, वो हर समय आता है और आपसे फालतू बातें करके आपका टाइम वेस्ट करता है, आपको बॉदर करता है। देन उसके आते कहते लो यार, he is a pain, he is a pain, आ गया वो, ठीक है, वो आ गया, ही जस्ट अ पेन, मतलब वो एकदम सरदर्द है वो अपने आप में, वो आता है आपको परेशानी देता है। तो आप समझ रहे हो पेन बहुत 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 ज्यादा विस्तृत रूप में नाउन के रूप में यूज हो सकता है। और इफ यू पेन समबडी, देखिए आप दर्द देते हैं, याद रखिएगा वर्ब के रूप में जब आप यूज करते हैं तो आप पेन के बाद यू पेन समबडी, आप किसी को दुखी कर देते हैं, ठीक है, with your behaviour, with your attitude, with your reactions, with your responses, with your insensitivity, you pain somebody, but you can't ache somebody. एक के बाद कभी भी देखिए, पेन के बाद जो समबडी आया ये एक ऑब्जेक्ट है मेरे प्यारे बच्चों, गौर से समझिएगा कि पेन के बाद ऑब्जेक्ट आता है, पेन समबडी, किसी को आप तकलीफ देते हैं, दर्द देते हैं, नुकसान देते हैं, लेकिन जब एक बोलते हैं तो एक एक इंट्रांजिटिव वर्ब है, इसके बाद कोई ऑब्जेक्ट नहीं आता है, नो ऑब्जेक्ट, याद रखिएगा वर्ब के रूप में। जिस चीज में दर्द होता है, आपके जिस शरीर के अंग में दर्द होता है, वही क्या बन जाता है आपका सब्जेक्ट बन जाता है, इसलिए इसमें कोई ऑब्जेक्ट नहीं हो सकता। बाकी कोलोकेशंस का तो फर्क है ही, जैसे हम हेडेक बोलते हैं, ज्यादातर हेड पेन आप नहीं सुनेंगे, बैक, बैक एक बोलते हैं, बैक पेन नहीं सुनेंगे। हाँ, बॉडी पेन, बॉडी एक होता है, तो कुछ जगहों पे एक और पेन इंटरचेंजेबल है, एक दूसरे के जगह पर उपयोग किए जा सकते हैं। तो I hope कि एक और पेन में क्या डिफरेंस है आपको क्लियरली समझ में आया होगा मेरे प्यारे बच्चों। ठीक है, तो आज के क्लास में मैं इतना ही छोड़ देता हूं। अगला वर्ड है एक्ट, एक्शन और एक्टिव, ये तीनों एक खानदान के लग रहे हैं ना। अगले क्लास में हम लोग इस तीनों को कमांड कर लेंगे। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया मेरे साथ बने रहने के लिए। और हम यही चाहते हैं कि बाकी मतलब ये मत एक्सपेक्ट कीजिएगा हमसे, फिर से मैं आपको बोल रहा हूं, अंत में बोल रहा हूं, शुरुआत में बोल देना चाहिए था कि आप हमसे ये मत एक्सपेक्ट कीजिएगा कि हम पढ़ाते समय यूट्यूब पर आपको बड़ी बड़ी लुभावनी बातें बोल पाएंगे। I am not any YouTuber my dear friends, again I am telling you, I am just a teacher. एक टीचर जितनी लुभावनी बातें बोल सकता है मैं बोल सकता हूं। टीचर का मेन अट्रैक्शन जो यूएसबी होता है वो एक्सप्लेनेशन ऑफ द थिंग्स, हम जितना आप बोलिएगा उतना प्रोफाउंड नॉलेज आपको देंगे। बट वो जो ल्योर होता है, वो जो बेट होता है बातें कि मैं दो सेकंड में सिखा दूंगा, पांच सेकंड में सिखा, नहीं हो पाता यार, नहीं हो पाता, वो है नहीं। क्योंकि मुझे पता है कि क्लास में हम दो सेकंड पांच सेकंड बोलेंगे नहीं, बोलेंगे लड़का सीधे सवाल पूछेगा कि आप तो पांच सेकंड बोले थे, हो तो नहीं रहा पांच सेकंड में सॉल्व। यूट्यूब पे तो कोई सवाल पूछता है नहीं, फट से लोग बोल देते हैं पांच सेकंड में, थंबनेल में लिख देते हैं पांच सेकंड में सॉल्व कीजिए, अंदर जाके भले से आपको पंद्रह मिनट लगता हो। <laughs> बात समझिए। तो ये कहने का मतलब क्या था ना कि आप क्या करें कि आप शुरू से अंत तक पूरा वीडियो देखें। ये बात हमको शुरू में बोलना चाहिए था। देखिए ये भी फिर एक बात हो गई कि ये शुरू में बोलना चाहिए था, मैं अंत में बोला। शुरू से अंत तक पूरा वीडियो देखिए, जिससे आपका कहीं पर कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं छूटे। क्या मैं जानता था कि मैं एक और पेन एक्सप्लेन करूंगा जब मैंने एक पढ़ाना शुरू किया था तो एक्यूरेट के बाद मैं नहीं जानता था, इसीलिए यदि आप मिस करते हैं बीच में तो बस दिक्कत हो जाएगी। तो आज के लिए इतना ही, शुक्रिया, thank you very much. Like कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, नहीं किए तो शेयर कर दीजिए।